पिछले सप्ताह पहाड़ी क्षेत्रों में जो माहौल था वो काफी ज्यादा खराब हो चुका था। पहाड़ी क्षेत्रों के साथ साथ मैदानी क्षेत्रों में भी भारी बारिश के बाद यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान को पार करते हुए दो सौ बत्तीस दशमलव पच्चीस मीटर तक पहुंच गया था। बताया गया है कि यमुना में खतरे का निशान दो सौ इकतीस दशमलव पाँच मीटर तक है। इससे पूरे देश में त्राहिमाम है। खबर का जायजा लिया है इंडिया न्यूज संवाददाता ने।
दिल्ली के जमुना बाजार इलाके में इस वक्त मौजूद है। यमुना घाट का पूरा इलाका है। हालाँकि दिल्ली के तमाम हिस्सों से जो जल भराव है वो निकल चुका है, लेकिन अभी भी जो जमुना बाजार और जमुना घाट का इलाका है वहां पर तकरीबन दो से तीन फीट पानी जमा हुआ है। और आप तमाम जहां तक आपकी नजर जाएगी वहां तक वो तस्वीरें दिखा दे कि यहाँ पर लगातार जल भराव अभी भी बना हुआ है, क्योंकि यमुना का जो जल स्तर है वो धीरे धीरे खतरे के निशान के नीचे जाता हुआ दिख रहा है। और ऐसे में बताया जा रहा है कि जब यमुना खतरे के निशान के नीचे पहुंच जाएगी तो इन इलाकों में जमा जल भराव भी कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा। लेकिन अभी के समय सड़कों पर तकरीबन दो से तीन फीट पानी यहाँ पर जमा हुआ है, जो निश्चित रूप से लोगों की परेशानी बढ़ाने का सबब है। आप देख सकते हैं कि जल बोर्ड का जो टैंकर है वो भी पानी के प्रवाह के कारण यहाँ पर डूबा हुआ है, क्योंकि जब यहाँ पर जल भराव हुआ था तो सड़कों पर तकरीबन आठ से नौ फीट पानी यहाँ पर जमा हो चुका था। जो गाड़ियां थी वो उसमें पूरी तरह से डूब चुकी थी। और जल भराव निकलने के बाद की स्थिति दिखा रहे हैं कि अभी भी आ, जो जमुना बाजार जमुना घाट की सड़कें हैं यहाँ पर तकरीबन दो से तीन फीट पानी जमा हुआ है और लोग इन्हीं पानियों के बीच से गुजरने को अभी के समय मजबूर हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सुधीर के साथ नवीन निशांत, इंडिया न्यूज, दिल्ली। यमुना बाजार के 24 नंबर गणेश घाट पर इस वक्त मौजूद हैं और घाट पर कीचड़ की स्थिति आपको दिखाते हैं कि आ, पानी हालांकि यहां से निकल चुका है, लेकिन अभी भी जो कीचड़ है वो तकरीबन डेढ़ से दो फीट यहां पर जमा हुआ है। आगे बढ़ के तस्वीर दिखाते हैं, क्योंकि अगर आपको घाट पर अभी के समय यमुना के जाना है तो आपको इन्हीं कीचड़ों के जरिए होकर जाना होगा। आ, जब रिपोर्ट करने के लिए हम यहाँ पहुंचे थे तो आप देख सकते हैं स्थिति यहाँ पर क्या देखने को मिल रही है। पैर आ, जमीन में यहाँ धसे जा रहे हैं और तकरीबन डेढ़ से तकरीबन डेढ़ से दो फीट यहाँ पर जो कीचड़ है वो जमा हुआ है। और जल भराव तो यहाँ से निकल चुका है, पानी जो है वो यहाँ से निकल चुका है, लेकिन कीचड़ निकलना अभी के समय सरकार की सबसे बड़ी यहाँ पे चुनौती है, क्योंकि लगातार आ, जो कीचड़ है वो यहाँ पर फैला हुआ है। और बताया जा रहा है कि दो से तीन फीट यहाँ पे कीचड़ है। आपको हम तस्वीरें दिखाएं कि पैर आ, इन कीचड़ों में लगातार धंसता हुआ जा रहा है। और एक आ, सरकार के लिए भी चुनौती है कि जल भराव की स्थिति से तो आ, दिल्ली वासियों को उन्होंने राहत दिला दी, लेकिन जो घाट हैं वो अभी के समय पूरी तरह से यहाँ पर डूबे हुए हैं। आपको हम दिखा रहे हैं चौबीस नंबर घाट जो जमुना बाजार का घाट है, वहां से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं कि जो पूरा घाट है यानी पूरा जो इलाका है वो अभी के समय कीचड़ में डूबा हुआ है। पैर आप देख सकते हैं कि कहाँ तक आ, जो कीचड़ है वो यहाँ पे मौजूद है। और कीचड़ की सबसे बड़ी आ, खूबी कह सकते हैं या दिक्कत कह सकते हैं कि कीचड़ अपनी तरफ नीचे घींचता है, यानी जब आपका पैर आ, कीचड़ में जाता है तो फिर आपके जो खड़े होने में दिक्कत है वो आपको सामने आती है। तो अभी के समय सरकार के सामने चुनौती ये है कि जल भराव से दिल्ली के लोगों को उन्होंने राहत दिला दी, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती है इन कीचड़ों को साफ करना, क्योंकि तकरीबन दो से तीन फीट तक अभी के समय जो यमुना घाट, यमुना बाजार के जो इलाके हैं वहां की सड़कों पर कीचड़ फैला हुआ है। जर्नलिस्ट सुधीर के साथ नवीन निशांत, इंडिया न्यूज।